नमस्कार भारत, नमस्कार साथियों, मैं मुकेश परिहार YOUTH GURUKUL के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं, वंदन करता हूं। हमारी ALGEBRA की क्लास चल रही है और ALGEBRA की क्लास में हम लगभग छः सात क्लासों में क्वेश्चन जो है वो पचपन क्वेश्चन हम कर चुके हैं। कितने क्वेश्चन कर चुके हैं? पचपन क्वेश्चन कर चुके हैं। कल थोड़ा सा क्लास नहीं हो पाई थी, उसके लिए सॉरी। आज भी क्लास को हम थोड़ा सा ये प्रीमियर दे रहे हैं आपको। मकसद ये है कि आपकी लिंक ना टूटे, इसलिए थोड़ा सा वर्क होने के कारण। चलिए, तो इस कोरोना के इस काल में, कोरोना के इस काल में आप पढ़ रहे होंगे और पढ़ के आप अपने आप को इस्टाब्लिश कर रहे होंगे, अपनी कमियों को दूर कर रहे होंगे, क्योंकि अभी सभी लोग कहीं ना कहीं फ्री हैं, मुक्त हैं। तो इसलिए आप आ, पढ़ते रहिए और YOUTH GURUKUL आपके साथ है पूरी तरह से। जो भी लोग आर्मी या डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं, डिफेंस मतलब होता है mp police है या फिर आर्मी की है या सी I S F है, वो अपनी एस एस सी जी डी वाली तैयारी कर रहे हैं, तो वो शाम की आठ बजे की क्लास में आ सकते हैं। ठीक है, ओके। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। आपके सामने दो क्वेश्चन दिए हुए हैं। दो क्वेश्चन में हमारी जो मेथड अभी चल रही है वो मेथड क्या चल रही है? पुटिंग मेथड, जिसको अपन बोलते हैं पुटिंग मेथड। पुटिंग मेथड का मतलब होता है किसी एक वैल्यू को। इसमें क्या होता है कि अभी आपके पास माना कि चर, चर मतलब वेरिएबल, और आपके पास इक्वेशन यानी समीकरण, उनकी संख्या में डिफरेंस हो, दोनों बराबर नहीं हो। जैसे कि इसमें देखें एक दो तीन, तीन तो चर है और इक्वेशन कितनी है आपके पास, इक्वेशन कितनी है आपके पास दो, तो तीन और दो कितना हो गया, इक्वेशन कितनी है आपके पास एक, तो आपके दो चर मान सकते हैं, ये चीज पता है। पर अभी हमारे जो कॉन्सेप्ट चल रहा है उस कॉन्सेप्ट में किसी एक चर को मानने के बाद भी सवाल हल हो रहे हैं, तो हो रहे हैं तो होने दो, क्या फर्क पड़ता है अपने को। देखिए यहां पर सबसे पहले हमको z बराबर जीरो मानने की जरूरत पड़ेगी, तो z बराबर कितना हो गया जीरो। ठीक है, करिए सोल्व इसको, कोई दिक्कत नहीं, दोनों सवाल को बहुत आसान आसान से क्वेश्चन है, दस सेकंड में हो जाएंगे। अगर z बराबर जीरो मानेंगे, अगर यहाँ पे z बराबर आपने जीरो माना तो यह क्या हो जाएगा, x equal to minus y. ठीक, यहाँ पे x y की वैल्यू तो जनरली आ नहीं रही है, तो इसको कर लेते हैं x square equal to y square, ये कंडीशन बन जाएगी। अब यहाँ पर आप रखिए, अगर z बराबर जीरो रखेंगे तो ये चीज़ से ये चीज़ कट जाएगी, ये भी कट जाएगी पूरा, तो यहाँ बचेगा three y square plus x square की जगह कितना रख सकते हैं, वाई स्क्वायर, और बटे में टू वाई स्क्वायर तो है ही है, यानी इसका मतलब होता है four y square upon two y square, two से टू गया, वाई स्क्वायर से वाई गया, तो कितना बचा दो, दो आपका उत्तर है, यानी आपका उत्तर ये दो है।
सिंपल सी बात है, ये सारी छोटी छोटी सी चीजें, चिंगी चिंगी सी चीजें आपको याद रखना रखना है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं आगे इस क्वेश्चन की तरफ। पुटिंग मेथड, पुटिंग, अ, मेथड में आप पुट करने का काम तभी कर सकते हैं जब संख्या इक्वेशन की और इसकी जो निकालना है चर, उनके बीच में डिफरेंस हो, मतलब चर हमेशा अधिक हो तो हम पुट कर सकते हैं। मैक्सिमम कितने पुट कर सकते हैं? जितनी चर की संख्या इक्वेशन की संख्या से अधिक हो। कभी-कभी हम एक चर को भी पुट करके वैल्यू निकाल सकते हैं। तो यहां पर दूसरा सवाल को देखिए, z बराबर जीरो, अगर हम z बराबर जीरो करेंगे तो ये चीज से ये चीज कट जाएगी, ठीक है। और यहां पर क्या बचेगा, z बराबर जीरो, तो यहां हो जाएगा x plus y बराबर जीरो, यानी x equal to minus y, x equal to कितना हो जाएगा, माइनस वाई, ठीक है। अब इसके बाद यहां पर क्या आ रहा है, y अपान y minus, और कुछ नहीं करना यहां तो y से y कटा एक आया, x से x कटा एक आया, एक और एक दो, कहां किसी काका जी की जरूरत ही नहीं पड़ रही है, केवल z बराबर जीरो रखने से ही उत्तर आ रहा है, यहां से x y को तो कुछ लेना भी नहीं, ठीक है। तो इस प्रकार के सुंदर सुंदर से सवाल आते हैं जहां पर चीजों को लेके, इसीलिए मैं नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा करवा रहा हूं, जिससे आपके अंदर सवालों को पहचानने की ताकत आए। अभी मैंने चैप्टर को खत्म नहीं किया सर, छप्पन हुआ, सत्तावन हुआ, उसके बाद इसके तीन क्वेश्चन और करवाऊंगा, उसके बाद एक नई मेथड होगी जिसमें एक ही चर होता है और एक ही समीकरण होती है, उसके आठ दस क्वेश्चन करवाएंगे, उसके बाद फिर मिसलेनियस क्वेश्चन करवाएंगे। तो कम से कम इस चैप्टर को डेफिनेटली हम सत्तर अस्सी क्वेश्चन तक ले जाएंगे, ठीक है। नंबर ऑफ क्वेश्चन करने से ही आपके अंदर पावर आता है, आपके अंदर क्या आती है, ताकत आती है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए यहां पर आपके सामने फिर दो सवाल हैं और सभी से निवेदन है कि दो एक मिनट के लिए आप इन सवालों को देखिए, दोनों सवालों देखिए इन सवालों। चलो करते हैं शुरू। चलिए अब यहां पे थोड़ा सा आपको चीजों को देखना पड़ेगा। यहां अगर आप c बराबर जीरो लेते हो, c बराबर जीरो लेते हो तो ये दोनों टर्म जीरो हो जाएगी, तो ए बी बराबर जीरो हो जाएगा, तो फिर लफड़ा हो जाएगा, ए बी बराबर जीरो हो जाएगा तो यहां पर ए बी बराबर जीरो, यहां पे भी जीरो, या जीरो एक बटा जीरो, फिर अनंत हो जाएगा। कुल मिला के ये सवाल फिर आपको जीरो से नहीं हो पाएगा, ठीक है, नहीं हो पाएगा तो किसी चीज को कर लो। यहाँ पे माना कि थोड़ी सी देर के लिए आप वही बी और सी दोनों को एक मान लो, अगर बी और सी दोनों को एक मानेंगे तो ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, यहाँ पर केवल ए हो जाएगा, यहाँ पर बी को एक माना तो यहाँ पर भी हो जाएगा एक, ठीक है। अब यहाँ पर एक हो जाएगा तो ये उधर जाएगा तो कितना बचेगा, माइनस एक, और ये ए और ए कितना हो जाएगा, माइनस दो, तो ये हो जाएगा a equal to minus one upon two, ठीक है। ये इस प्रकार की कंडीशन बन जाएगी। अब आप पुट कर दीजिए इस चीज को, ठीक है, करते हैं one upon A square minus B C. A square का मतलब कितना होता है, एक बटा चार हो जाएगा, और यहाँ पे बी सी का मतलब तो है एक बटा चार। अब एक बटा चार में से एक गया, एक गया तो वो देगा माइनस तीन बटा चार, माइनस तीन बटा चार को उल्टा उलट गुणित करेंगे तो माइनस चार बटा तीन हो जाएगा, प्लस बी स्क्वायर का मतलब होता है एक, एक में से ए सी गया, ए सी का मतलब होता है आधा, तो आधा गया तो आपको पता हो क्या होगा, बी स्क्वायर का मतलब कितना हो रहा है, एक, एक का वर्ग में से कितना गया, ए सी, ए सी का मतलब होता है ए, एक आधा गया, वो भी कितना माइनस, तो माइनस माइनस हो गया प्लस, तो यहां पर कितना था एक, और एक में प्लस एक बटा दो जोड़ा तो कितना हो गया भाई, एक में एक बटा दो जोड़ा तो कितना हो गया डेढ़, डेढ़ मतलब तीन बटा दो, उलट गुणित करेंगे तो कितना हो जाएगा दो बटा तीन, ठीक। उसके बाद यहां पर भी कंडीशन क्या बनेगी, ऐसी कैसी बनेगी, तो ये भी ऊपर हो जाएगा दो बटा तीन। और आप बताइए दो और दो कितना होता है चार, तो माइनस चार बटे तीन से चार बटे तीन गया तो ये जीरो, तो इसका उत्तर होगा जीरो। फिर बता रहा हूं मैं आपको, इन सवालों में इतना सोचना समझना थोड़ा सा आसान नहीं होता है शुरुआती स्टेज में। आप प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस के लिए वही, इसलिए मैं कह रहा हूं ये अट्ठावनवां क्वेश्चन चल रहा है। धीरे धीरे मैं आपके साथ इन सारी चीज़ों को प्रैक्टिस करेंगे और लेके आ रहे हैं क्वेश्चन नंबर उनसाठ आपके। उनसाठ में भी आप देखिए क्या कर सकते हैं अपन। देखो सबसे पहला ऑप्शन तो वही होता है कि जो सी होता है उसको जीरो करने की कोशिश करते हैं। क्या सी को जीरो करने से कोई तकलीफ तो नहीं हो रही है? यहाँ से भी तकलीफ नहीं, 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 और यहाँ से भी कोई तकलीफ नहीं, यहाँ से भी कोई तकलीफ नहीं, यहाँ से भी कोई तकलीफ नहीं, तो फिर तकलीफ कहाँ है? कहीं भी नहीं। तो कर लीजिए भाई। जैसे ही हम सी बराबर जीरो करेंगे तो ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा। ये जीरो बटे जीरो नहीं हो रहा है बेटा, जीरो यहाँ पे हो रहा है, जीरो बटे ए बी हो रहा है। इसका मतलब कुल मिला के ये जीरो बटे जीरो नहीं हो रहा है। ये टर्म जीरो हो जाएगी, ये टर्म जीरो हो जाएगी, तो A square upon A square कितना हो जाएगा वन, और यहाँ पर B square upon B square ये भी हो गया वन, वन और वन कितना हो गया टू। ये आपका उत्तर रहेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आपने उनसाठ किए। आज का एक लास्ट सवाल हो रहा है साठ का, देखिए उसको। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा पूरा। इसमें भी सेम वही पुटिंग मेथड है, आप इसको देखिएगा। समीकरण कितना है, आ, यहाँ पर थोड़ा सा कहीं दिक्कत है, मैं देख लेता हूँ। क्वेश्चन नंबर साठ में ये बराबर दो है, ये बराबर दो समीकरण। चलिए अब इसको सोल्व करिए। जब आप कंडीशन करेंगे तो एक ही काम है, इक्वेशन कितनी है एक, चर कितने हैं तीन, दो चर को आप मान सकते हैं। क्या एक चर से काम हो रहा है? देख लीजिए, c बराबर जीरो रखते हैं, जैसे c बराबर जीरो रखते हैं तो ये टर्म पूरी जीरो हो जाएगी। एक बात ध्यान रखिएगा, ये जीरो बटे जीरो नहीं हो रही है, क्योंकि जीरो बटे ए स्क्वायर अपान जीरो हो रही है, तो जीरो बटे ए स्क्वायर हो रही है, यानी ये जीरो है, ठीक है। यहां पर ये भी जीरो हो जाएगी, यहां बचेगा सी स्क्वायर कट जाएगा, ए बी से ए बी ए कट जाएगा, तो उत्तर आएगा कितना, दो। सिंपल सी बात है, इसका उत्तर कितना होगा, दो, यानी पहला उत्तर है। कितने सुंदर सुंदर से शानदार शानदार से सवाल हैं, पर ये सब कब संभव है सर, जब आप इन चीज़ों को पूरा पहचान पाए सर। इसलिए मैं अगर एक ही टाइप के करवा देता दिक्कत थी आपके टाइप में। यहाँ पर हमने x plus one upon x के भी किए, उसके बाद हमने दूसरे सब प्रकार के किए। इस प्रकार के सारे सवालों को हम लास्ट में फिर समराइज करेंगे, बताएंगे कि इस प्रकार से सवाल है। मिसलेनियस क्वेश्चंस को भी लेंगे, हमारा कोई कारवा खत्म नहीं हुआ है, कारवा चलता जाएगा। नए क्वेश्चनों को हम लेंगे, 2016 से लगाकर 20 तक के सारे C G L, S S C, C H S L, S S C, C P O, उनके क्वेश्चंस को लेंगे। बहुत सारे तो इसमें मैंने सम्मिलित कर लिए और लेंगे, कारवा चलता रहेगा। समझाने का, समझने का, हम अपनी जंग को जीतेंगे, इसी आशा के साथ थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।